हूँ। हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे। तो लगभग दोस्तों कैंडिडेट ने एसएससी का दोस्तों फॉर्म भरा था, लेकिन साहिबान अभी एक प्रॉब्लम आ रही है कि SSC OTR registration करवाई, ये सभी के लिए दोस्तों ज़रूरी कर दिया है। तो आज की इस video में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आखिर SSC OTR registration क्या है, आपको ये रजिस्ट्रेशन कैसे करना होगा और इसके लिए क्या पूरी प्रोसेस रहने वाली है। तो इसी video के लिए दोस्तों ये इसमें पूरी चर्चा आपसे की गई है। सबसे पहले दोस्तों एसएससी की नई वेबसाइट पर वन टाइम रजिस्ट्रेशन के आवेदन शुरू हो गए हैं। कर्मचारी चयन आयोग द्वारा वन टाइम रजिस्ट्रेशन यानी ओटीआर की शुरुआत की गई है। सभी अभ्यर्थियों को एसएससी के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। एसएससी के द्वारा नई वेबसाइट ssc.government.in बनाई गई है। भविष्य की आने वाली सभी भर्तियों के लिए ओटीआर के माध्यम से आवेदन किए जाएंगे। यानी इसमें साफ साफ बताया यह गया है साहिबान कि इसमें एक आपके लिए नई वेबसाइट बनाई गई है। वेबसाइट का नाम है ssc.government.in। इस वेबसाइट के ऊपर आपने एक बार रजिस्ट्रेशन कर दिया तो आपको बार बार रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं है। एक बार रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको उधर से अगर आप आवेदन भरना चाहते हैं तो आपको जो आईडी मिलेगी उससे आप आवेदन भर पाओगे। और इस पर दोस्तों कंपलसरी भी ये कर दिया है कि इसके ऊपर रजिस्ट्रेशन करना ज़रूरी ही ज़रूरी है। अभी दोस्तों जो वेबसाइट है वो तो आपको मैंने बता दिया कि एसएससी की जो वेबसाइट कौन सी है। इसके बाद दोस्तों आगे की जानकारी मैं बता देता हूँ। तो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा अपनी नई वेबसाइट बनाने के साथ ही वन टाइम रजिस्ट्रेशन का नोटिस जारी कर दिया गया है। यानी इस नोटिस के द्वारा यह बताया गया है कि इसके अनुसार सभी अभ्यर्थियों को ओटीआर करना जरूरी होगा। यानी जो भी अभ्यर्थी एसएससी का एग्ज़ाम देना चाहता है, चाहे वो कहीं से भी हो, कोई सी भी एग्ज़ाम हो, उसके लिए दोस्तों आराम से इसमें रजिस्ट्रेशन करना होगा। अभ्यर्थियों ने पुरानी वेबसाइट में वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवा रखा है, उन्हें भी नई वेबसाइट में दोबारा से रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये समझ में आ रहा होगा। अगर आपने दोस्तों पहले भी रजिस्ट्रेशन कर रखा है, मान लो किसी ने एसएससी का एग्जाम पहले दिया हो और रजिस्ट्रेशन पुरानी वेबसाइट पर कर रखा हो, तो उनको भी वापस करना होगा रजिस्ट्रेशन। अभी एसएससी का वन टाइम registration क्या है, सबसे मेन बात तो यही है। तो दोस्तों कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा अपनी नई वेबसाइट बना दी गई। जब अब से जितनी भी भर्तियों का आयोजन करवाया जाएगा, यानी भर्तियों का आयोजन करवाया जाएगा, उनकी सूचना, उनके आवेदन इसी वेबसाइट के माध्यम से किए जाने वाले हैं। इसके लिए दोस्तों अभ्यर्थियों को वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद आपको सिर्फ एक बार फॉर्म भरने के लिए आवश्यक जानकारी भरनी होगी। इसके बाद आपको किसी भी भर्ती के फॉर्म को बार बार अपनी जानकारी नहीं भरना होगा। आवेदन करते समय काफ़ी बार गलती की संभावना रहती है, जिससे कि आपका फॉर्म में कमियां आ सकती है और वो फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है। इसी से बचने के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना आवश्यक है। तो दोस्तों आपको ये मेनली क्यों करवाया जा रहा है कि आप दोस्तों बार बार जितनी भी भर्तियां निकलती है एसएससी के लिए बार बार ई मित्र सेंटर पर जाते हो और फॉर्म अप्लाई करते हो। कई बार आपके बोल देते हैं कि फ़ोटो सही नहीं है, कई बार कोई डॉक्यूमेंट में कमी निकाल लेते हैं या कोई आईडी सही नहीं हो पाती और आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। तो इन्हीं कमियों को दूर करने के लिए एसएससी दोस्तों इस बार ओटीआर लेकर आया है। इस बार रजिस्ट्रेशन अगर आपने ढंग से कर दिया एक ही बार में तो आपको बार बार आपके डॉक्यूमेंट्स लेके नहीं जाना किसी भी सेंटर के अंतर्गत, बस आपको एक क्लिक से आपका आवेदन हो जाएगा। आपकी दोस्तों बार बार जो गलतियां हो रही है वो आपकी नहीं होगी। एसएससी द्वारा कोई भी नई भर्ती जारी किए जाने पर उसके फॉर्म भरने के लिए ओटीआर की सहायता ले पाएंगे। आपको सिर्फ आवश्यक दस्तावेज अपलोड करने होंगे, बाकी जानकारी पहले से भरी मिल जाएगी। क्या वन टाइम रजिस्ट्रेशन करने के पैसे लगेंगे? आपके दिमाग में आ रहा होगा। एसएससी की आधिकारिक वेबसाइट पर वन टाइम रजिस्ट्रेशन के लिए अभ्यर्थियों को किसी भी प्रकार का शुल्क नहीं देना होगा। जी हाँ दोस्तों, अभ्यर्थी निःशुल्क रूप से इसकी आधिकारिक वेबसाइट की सहायता से अपने आवेदन के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। एसएससी वन टाइम रजिस्ट्रेशन कैसे करें या आपके मन में आ रहा होगा तो इसके लिए मैं बता देना चाहता हूँ। रजिस्ट्रेशन करने के लिए सर्वप्रथम आपको आपकी जो गूगल क्रोम है उसके द्वारा सर्च करना है S S C government dot in, इस वेबसाइट पर आपको जाना होगा। यहाँ आपको रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक फॉर्म खुल जाएगा जिसमें आपको संपूर्ण पूछे वाली जो भी जानकारी आपसे पूछी जाती है वो आपको भरनी है, जिसमें आपका नाम पूछा जाएगा, अपने फादर का नाम पूछा जाएगा, आपके mobile number, email ID, roll number आदि जानकारी आपको भरनी होगी। इसके बाद में दोस्तों वन टाइम रजिस्ट्रेशन प्रोफाइल के विवरण का सत्यापन करने के लिए आपको रजिस्टर जो आपने रजिस्टर्ड ईमेल डालोगे उस या मोबाइल नंबर डालोगे उसके ऊपर एक आपको ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को दोस्तों वापस आपको उस फॉर्म के अंतर्गत भरना है, तभी आपकी रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। तो दोस्तों को ओटीआर सिखाने के लिए हम आ गए हैं दोस्तों इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जो अभी नई बनी है S S C government dot in, इसकी ओरिजिनल जो अभी साइट न्यू है वो है दोस्तों। इसके अंतर्गत आपको दोस्तों लॉगिन का ऑप्शन मिल रहा है और नीचे जाएंगे तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, तो दोस्तों न्यू यूजर पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आपको रजिस्टर नाउ पर क्लिक करेंगे दोस्तों उसके बाद में आपका आ जाएगा one time registration new candidate. इसके अंतर्गत आपकी दोस्तों personal details, passport, additional details और दोस्तों डिक्लेरेशन इसके अंतर्गत मांगी गई है। तो दोस्तों हम पर्सनल डिटेल के अंतर्गत आप जैसे भी जानकारी देनी है पूरी जानकारी आपको इसके अंतर्गत देनी है। जो भी पर्सनल डिटेल्स आपसे मांगी जाती है वो आपको इसमें भर देनी है। इसके अलावा बाद में आपको पासवर्ड और एडिशनल डिटेल्स आपको दे देनी है दोस्तों। तो दोस्तों इसके अंतर्गत अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें पूछ सकते हैं, जो भी आपको पूछना चाहते हो वो, और अदरवाइज अगर आपको पहले से पता हो तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। जैसे पर्सनल डिटेल्स के अंतर्गत हम चलते हैं तो आपका do you have Aadhaar card, तो इसके अंतर्गत यस कर देना। आपके जो भी आधार नंबर है वो इसके अंतर्गत आधार नंबर आपको डाल देना है। उसके बाद में दोस्तों वेरीफाई आधार नंबर आपको कर लेना है।
टाइप ऑफ आइडेंटिफिकेशन मार्क दोस्तों आपको करना है। इसके अलावा दोस्तों candidate name as per matriculation certificate, आपकी जो भी एजुकेशन सर्टिफिकेट के अंतर्गत आपका नाम है वो आपको यहाँ पे डालना है। Verify candidate name, age, matriculation date, you have a change name, अगर आपने नाम चेंज किया है तो यस कर देना, अदरवाइज न्यू नेम चेंज कर दो तो यहाँ पे यस करके नाम आपको लिख देना है। उसके बाद में दोस्तों जेंडर सेलेक्ट कर देना है, वेरीफाई जेंडर कर देना है। आपके डेट ऑफ बर्थ जो आपके एजुकेशन सर्टिफिकेट्स में है वो आपको यहाँ पे डाल देनी है। फादर्स नेम आपको यहाँ पे भरना है, मदर्स नेम डालना है, वेरीफाई मदर्स नेम भी आपको वापस करना पड़ेगा। आपकी जो एजुकेशनल डिटेल्स है दोस्तों, मैट्रिक है या ज़्यादा है उसकी जानकारी आपको आपको देना होगा। रोल नंबर जो भी है आपको रोल नंबर आपको भरना है, जो आपने एसएससी का जो एग्ज़ाम के लिए भरा था उसको। ईयर ऑफ पासिंग आपको डालना है, verify for passing year, highest level of education, अगर आपके हाईएस्ट एजुकेशन है तो उसकी जानकारी आपको यहाँ पे देनी होगी। Candidates mobile number, candidates email ID जिसके ऊपर आपका ओटीपी आने वाला है, और आपको सेव नेक्स्ट कर देना है। दोस्तों हमने इसमें जानकारी नहीं डाली तो ये नहीं ले रहा, जैसे आप इस पर जानकारी डाल दोगे तो पूरी जानकारी आपको यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद में दोस्तों आपको पासवर्ड क्रिएट करना है और आगे की जानकारी फिलअप करने हैं। तो कैसा लगा वीडियो बताएगा ज़रूर। फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।